असलम लेकूम कैसे हैं आप साब मुझे अमीद है सब ठीक होंगे कैसा वीकेंड गुज़रा सब का रह चरी कैसा गुज़रा हमारा संडे स्टाइट हुआ है अभी तो उसी में की वीडियो में कॉट कर रहे हैं आप सब के लिए अभी हम जा रहे हैं पैंकेक स्टीम्ज में आज चुके संडे था तो हमने डिसाइड किया कुछ देसी खाने की विजाए कुछ वलाइती खाना खाया जाए तो हम सुबा जा रहे हैं पैंकेक्स खरीदने उनको हम खाएंगे ट्राइ करेंगे काफी मज़े की लगे थे मुझे ये मैं दूसरी दफा खा रही हूं तो पहल तो दूप में हम दूप है यहाँ पर पकिस्तानी खाने मिल जाते हैं लेकिन पाकिस्तान जैसा ट्रेइन्ड नहीं होता है तो पाकिस्तानी खानो मैं को मैं बहुत निस करती हूं अधर और अधर आपको जगा जगा से मिल जाती थी चीजे लेकिन आपको यहाप स्पेसिफिक एरिया में जाना पड़ता है जो कि पाकिस्तानी एरिया उदर जाके आपको चीजें खरीने पड़ती है उदर से आपको बाई करने पड़ती है चीजें और वो फिर अगर आप थोड़ी कि आज हमने यह डिसाइट किया है यह एक है तो यह मैं डैनीज में आया है हम यह इसमें इधर ही खुरीद रहे हैं तो मैंने डिसाइट किया चलो मैं गारी में जाके वेट कर लेती हूं वो खुद ही आ जाएंगे लेके जाब भी आना हो संड़े का दी है तो काफी बीजी गुजरता है हमारा संड़े का दिन ग्रॉसरी होती रहती हैं कभी के एक स्टोर पर जाओ कभी दूसरे में अभी हमें एक स्टोर पर गए थे यहां पिसे चिकन खरीदा कीमा खरीदा जावल और इस तरह घर की छोटी मुटी और ग्रॉसरी अब फिर इसके बाद फिर जाएंगे एक दफ़ा एक और शॉप में अदर से चीज़ें खरीदेंगे इसी तरह से ग्रॉसरी में बस संड़ी जाओं हमारे लिए लिए तो चुक्के मेल मेंबर्स गार होते हैं इसलिए फिर ले जाते हैं उन्हें कभी एक स्टोर पर कभी दूसरे स्टोर पर तो अभी ये चीज़ें खरीदी हैं अब दूसरे स्टोर पर जाने लगी हैं दूसरा आरडी उसमें भी घर की तोड़ी सी क्लॉसरी खरीद नहीं थी आज ठांड के बाहर काफे ज्यादा लाग रही हैं बहुत तेज हवा चल रही हैं आप भी मुझे बताएं आपका संड़े कैसा घुजरा संड़े में आप सब क्या करते हैं मैंने आपसे चोटे- काने की कुशिश की कि हमारा संड़े किसा से घुजरता है तो आप भी बताएं कैसा आपका घुजरता है यह हमने डिनर में डिसाइड किया पीजा कहें साथ कार्लिक नौर्स आपको नजर आ रही होंगी वह डिनर में अभी फिर टीवी देखा उनके खाने के बाद अभी बस रिलाक्स का रहे हैं टीवी देख रहे हैं दिन में बहुत बागदोर कर ली हब थोड़ा टीवी टाइम हो जाए तो इस टाइम जरथरा रिलाक्स करते हैं तक्रीवां आठ नो का टाइम है अभी ग्यारा बारा बज़े तक सो जाएंगे कि सुबह पर उठना चे बज़े तक जाब के लिए मेरी हजबन जाब पर जाते हैं फिर इसलिए मुझे उठना होता है उस टाइम तो आप मुझे जरूर बेताना आपका सेंड़े में किस तरह गुज़रता है यह जरा चोटा सा क्लि अजियो में आला हाफीज